हेलो एवरीवन, दृष्टि के टीचिंग एग्जाम यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं हूं गीतांजलि शुक्ला। जैसा कि आप सभी जानते हैं, हम यहाँ DSSSB यानी दिल्ली अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड, इसके Geography सेगमेंट पर चर्चा कर रहे हैं, भूगोल विषय पर चर्चा कर रहे हैं, जिसमें इसके सिलेबस में मेंशन भूगोल विषय से जुड़े हुए वे सभी टॉपिक जो आपकी परीक्षा की तैयारी के लिहाज से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, उन टॉपिक के कंसेप्ट पर यहाँ हम चर्चा कर रहे हैं। तो बेसिकली सिलेबस में जो टॉपिक मेंशन है उन टॉपिक्स में क्या-क्या इंपॉर्टेंट कंसेप्ट शामिल है, इसके अलावा उसमें तथ्य कौन से इंपॉर्टेंट है हमारे लिहाज से और हमारे एग्जाम के लिहाज से, उन तथ्यों और कंसेप्ट पर हम यहाँ चर्चा करते हैं। ठीक है, तो इससे पहले हमने कई इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर चर्चा कर रखी है, जैसे हमने पृथ्वी पर चर्चा कर रखी है, पृथ्वी की विभिन्न स्थितियों के बारे में देखा है हमने, भूकंपीय स्थितियां। इसके अलावा हमने पढ़ा है कि कैसे ब्रह्मांड की उत्पत्ति होती है, सौरमंडल क्या है, सौरमंडल में विभिन्न ग्रह कौन-कौन से हैं, आकाशगंगा के बारे में, बिग बैंग थ्योरी के बारे में हमने समझा। हमने पृथ्वी की गतियां पढ़ा था, जो हमारी लास्ट क्लास थी, जिसमें हमने पृथ्वी की गति के संबंध में चर्चा कर रखी थी और इसमें हमने देखा था कि कैसे पृथ्वी की जो गतियां हैं वे दो प्रकार से हैं, इसमें एक हमने घूर्णन गति पढ़ा और दूसरा परिक्रमण गति पढ़ा, यानी एक परिभ्रमण देखा हमने, परिभ्रमण गति देखी जिसे हम घूर्णन गति के नाम से जानते हैं, और पृथ्वी की ही हमने परिक्रमण देखी, परिक्रमण गति देखी, यानी सूर्य के चारों ओर जो चक्कर लगाती है पृथ्वी कक्षा में, उसे हम क्या कहते हैं, सूर्य के, पृथ्वी की परिक्रमण गति। ठीक, अब आज की क्लास में हम क्या चर्चा करने वाले हैं, यानी बेसिकली आज का मकसद क्या है, आज के किस खास टॉपिक पर चर्चा करेंगे। तो हमारे सिलेबस में ही एक टॉपिक मेंशन है पृथ्वी के संबंध में ही, वह है ऋतुओं में परिवर्तन। यानी जो ऋतुओं में परिवर्तन हम देखते हैं हमारे आसपास, जैसे हम कहते हैं ग्रीष्म ऋतु आ गई, हम कहते हैं वर्षा ऋतु आ गई, हम कहते हैं बसंत ऋतु है, हम कहते हैं शीत ऋतु है। तो इन ऋतुओं में परिवर्तन कैसे होता है, कैसे पृथ्वी के परिक्रमण के फलस्वरूप पूरी पृथ्वी में ऋतुओं का परिवर्तन देखने को मिलता है, इसी विषय पर आज हम चर्चा करेंगे। ठीक है, तो ये ध्यान रखना है कि जो ऋतुओं में परिवर्तन देखने को मिलता है वे पृथ्वी के परिक्रमण गति के फलस्वरूप ही देखने को मिलता है। यानी सूर्य की जो किरणें पृथ्वी पर पड़ती हैं, कैसे पृथ्वी की परिक्रमण करने के साथ साथ पृथ्वी की जो गति बदलती है, उस गति के बदलने में एक ही, जब हम देखते हैं कि कैसे गति बदल रही है पृथ्वी की सूर्य के चारों ओर, इसकी गति के बदलने के फलस्वरूप ही जो सूर्य की किरणें पृथ्वी पर अलग-अलग समय में पड़ रही हैं, अलग-अलग समय में एक ही स्थान पर सूर्य की किरणें जो पड़ रही हैं उसका अलग-अलग प्रभाव देखने को मिलता है और इस प्रभाव के फलस्वरूप ही ऋतुओं का जन्म होता है। ये पृथ्वी में ऋतुएं आती हैं। ठीक है, तो जब हम बात करेंगे ऋतुओं में परिवर्तन के बारे में, Change of Seasons के बारे में, तो ध्यान रखिए ये टॉपिक आपके सिलेबस में मेंशन है और उसी टॉपिक के आधार पर ही आज हम चर्चा करेंगे। ठीक है, तो ध्यान रखिए आज का टॉपिक Geography के सिलेबस के आधार पर ही है, ऋतु परिवर्तन, Change of Seasons. ठीक है, देखिए ऋतुओं में जो परिवर्तन हो रहा है, हमने क्या कहा कि जैसे ही पृथ्वी अपनी झुकी हुई अवस्था में, क्योंकि पृथ्वी अपने अक्ष पर कितने डिग्री, साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है, तो पृथ्वी अपने अक्ष में झुकी हुई अवस्था के साथ जैसे ही सूर्य के चारों ओर परिक्रमण गति, गति करती है, जिसे करने में उसे तीन सौ पैंसठ वन बटा एक बटा चार दिन लगते हैं। ध्यान रखिएगा, जिसे करने में उसे तीन सौ पैंसठ एक बटा चार दिन लगते हैं, उसे ही हम पृथ्वी की परिक्रमण गति कहते हैं और इसी के आधार पर ऋतुओं में परिवर्तन देखने को मिलता है। तो ऋतुओं में परिवर्तन के लिए सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या ध्यान रखना है कि ऋतुओं में परिवर्तन डिपेंड करता है किस पर, सूर्य की किरणें किस तरीके से किस अवस्था में पृथ्वी पर पड़ रही हैं। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा जब भी ऋतु में परिवर्तन हम पढ़ेंगे तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज आपको हमेशा ध्यान रखनी है कि जो पृथ्वी झुकी हुई अवस्था में अपने अक्ष पर, शुरू करते हैं हम कहाँ से, अक्ष से, तो झुकी ही हुई अवस्था में पृथ्वी का, हाँ, सूर्य का सूर्य की परिक्रमा करती है। ठीक, कौन, पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी हुई अवस्था में किसकी, सूर्य की परिक्रमा करती है। और इन विभिन्न अवस्थाओं के फलस्वरूप जिन जिन अवस्थाओं से पृथ्वी होकर गुजरती है, इन विभिन्न अवस्थाओं के फलस्वरूप एक ही स्थान पर अलग अलग समय में, ध्यान रखिएगा क्योंकि हमने पहले वाली क्लास में भी पढ़ रखा है क्या कि मान लीजिए बीच में क्या है, सन है, सूर्य है, ठीक, और सूर्य की किरणें कुछ इस तरीके से निकल रही हैं बाहर की ओर, ठीक। यही सूर्य की किरणें, मान लीजिए पृथ्वी की हम चार अवस्थाओं के बारे में चर्चा करें, एक यह स्थिति है, दूसरी यह स्थिति है, ठीक है, तीसरी यह स्थिति है और चौथी यह, ठीक। और पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी हुई है कुछ इस तरीके से।
अब इन चार अवस्थाओं में, इन चार अवस्थाओं में हम पृथ्वी की स्थिति के बारे में चर्चा करेंगे। और हम सभी जानते हैं कि पृथ्वी क्या कर रही है, सूर्य के चारों ओर परिक्रमा कर रही है, सूर्य के चारों ओर परिक्रमा कर रही है। और यही परिक्रमा सूर्य के चारों ओर जो पृथ्वी कर रही है, इसे ही पृथ्वी की क्या कहते हैं, परिक्रमण गति कहते हैं। तो पृथ्वी, आपने क्या देखा कि जैसे ही पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा कर रही है, इस परिक्रमा करने के दौरान ही यहां पर नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है, ठीक है, यहां भी नॉर्थ पोल है, साउथ पोल है। आप देखिए north pole, south pole, north pole और साउथ पोल, ठीक है। इसी क्रम में आप देखेंगे कि जब पृथ्वी, मान लीजिए कि 21 जून की स्थिति है, ठीक, यह 23 सितंबर की स्थिति है, यह 22 दिसंबर की स्थिति है और यह 21 मार्च की स्थिति है, ठीक है। अब देखिए हमने क्या देखा कि अलग-अलग समय में, मार्च में, जून में, सितंबर में, दिसंबर में पृथ्वी की स्थिति सूर्य के सापेक्ष अलग-अलग है, है ना। क्योंकि जहां आपने देखा मार्च में साउथ पोल सूर्य के सामने आ रहा है, वहीं आप देखेंगे कि नौ, जब जून की स्थिति आती है तो नॉर्थ पोल सन के सामने आ जाता है, या नॉर्थ पोल से रिलेटेड, या आप कह सकते हैं उत्तरी गोलार्ध, सबसे सटीक शब्द क्या है इसके लिए कि उत्तरी गोलार्ध सूर्य के सामने आ जाता है, ना कि नॉर्थ पोल या उत्तरी ध्रुव, ठीक है। यानी उत्तरी गोलार्ध का अधिकांश भाग सूर्य के सामने है। सितंबर वाली अवस्था में आप देखेंगे कि जो नॉर्थ पोल है वह क्या होगा, थोड़ा सा दूसरी तरफ डाइवर्ट हो जाएगा और ये हिस्सा किसके, सन के सामने आ जाएगा। फिर आप जैसे ही दिसंबर की स्थिति में पहुंचेंगे तो आप क्या देखेंगे, जो साउथ वाला हिस्सा है, सदर्न हिस्सा है, साउथ है, या आप कह सकते हैं दक्षिणी गोलार्ध, वह सन के डायरेक्ट कांटेक्ट में आ जाता है, ठीक है। और ठीक विषुव वाली स्थिति ही यहाँ बनती है। ये कैसी स्थितियां हैं इसे हम समझने की कोशिश करते हैं। जैसे हमने क्या चर्चा किया अभी कि सूर्य की परिक्रमा के दौरान पृथ्वी झुकी हुई अवस्था में सूर्य की परिक्रमा गति कर रही है और इस अवस्था में अलग-अलग स्थिति से गुजरने के दौरान अलग-अलग समय में, ध्यान रखिएगा, अलग-अलग समय में जो सन की लाइट पड़ रही है पृथ्वी पर, सूर्य की किरणें पड़ रही, पड़ रही हैं पृथ्वी पर, वे क्या हैं, अलग-अलग हैं। और इसी के फलस्वरूप अलग-अलग ऋतुओं का आगमन होता है।
अलग अलग ऋतुएं पृथ्वी में देखने को मिलती हैं। क्यों? क्योंकि जो सनलाइट पड़ रही है, सूर्य का जो ताप पृथ्वी पर पड़ रहा है, इसी ताप के फलस्वरूप ही ऋतुओं का आगमन होता है। यही ताप डिसाइड करता है कि जहां बहुत अधिक मात्रा में ताप पड़ेगा वहां ग्रीष्म ऋतु होगी, जहां ताप की मात्रा कम होगी वहां शीत ऋतु होगी, और जब विषुव की स्थिति बनेगी तो बसंत और शरद ऋतु होंगी। ठीक है, तो आइए हम सबसे पहले समझते हैं कि पृथ्वी के ऋतुओं में परिवर्तन में कौन-कौन सी तीन स्थितियां हैं। ऋतुओं के परिवर्तन की तीन अवस्थाएं हैं, ध्यान रखिएगा। पहली अवस्था हम पढ़ेंगे 21 जून की अवस्था, 21 जून की स्थिति, या आप कह सकते हैं 21 जून की अवस्था जो किस किससे जुड़ी हुई है, ऋतु में परिवर्तन के साथ ही जुड़ी हुई है, ध्यान रखिएगा। दूसरी हम स्थिति पढ़ेंगे 22 दिसंबर की स्थिति, 22 दिसंबर की स्थिति। और जो हम तीसरी अवस्था या तीसरी स्थिति पढ़ेंगे वह होगी विषुव की स्थिति। अब यह विषुव क्या है इसे हम पढ़ते हुए देखेंगे। विषुव या इसे कहते हैं हम इक्विनॉक्स, इक्विनॉक्स की स्थिति। ठीक है, तो ऋतु परिवर्तन की या हम बात करें कि पृथ्वी सूर्य की जो परिक्रमा कर रही है उसकी तीन अवस्थाएं हैं। तीन अवस्थाओं अवस्थाएं कौन कौन सी हैं? इक्कीस जून की स्थिति, 22 दिसंबर की स्थिति, विषुव की स्थिति या इक्विनॉक्स की स्थिति। ठीक है, यानी सूर्य के ताप के वितरण के फलस्वरूप ही हमें एक अलग अलग स्थानों पर ध्यान रखिएगा, एक स्थान पर अलग अलग समय में सर्दी और गर्मी का अनुभव होते हुए देखेगा। यानी देखिए केवल क्या अंतर है, स्थान सेम है लेकिन अलग अलग समय है, मार्च, जून, सितंबर और दिसंबर। एक ही स्थान पर अलग अलग समय में अलग अलग ऋतु देखने को मिलती है, किस आधार पर? पृथ्वी की परिक्रमण गति के कारण। ठीक, अब आइए हम सबसे पहले समझते हैं 21 जून की स्थिति को। क्या है 21 जून की स्थिति? देखिए इस इमेज के थ्रू हम समझेंगे 21 जून की स्थिति को। जब 21 जून के बारे में पूछा जाए तो आपको क्या ध्यान रखना है कि देखिए पृथ्वी 21 जून की अवस्था में क्या हो रहा है, जो उत्तरी गोलार्ध है ये क्या है, शून्य डिग्री अक्षांश या विषुवत रेखा। ठीक है, इसके ऊपर साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ पे क्या है, कर्क रेखा, और साढ़े तेईस डिग्री साउथ में क्या है, मकर रेखा। ठीक है, आपने देखा जो सूर्य की किरणें हैं वे जून के समय कहां पर है, सबसे ज्यादा पड़ रही है उत्तरी गोलार्ध में। उत्तरी गोलार्ध में सूर्य का ताप अधिक प्राप्त होने की वजह से या उत्तरी ध्रुव वृत्त के भीतर विषुवत रेखा के भीतर अधिक ताप प्राप्त करने की वजह से यहाँ गर्मी होगी। तो यहाँ कौन सी ऋतु होगी, ग्रीष्म ऋतु होगी, ग्रीष्म ऋतु। ठीक है, जबकि साउथ पोल या कहें दक्षिणी हिस्से में क्या होगी, शीत ऋतु होगी।
ठीक है, शीत ऋतु होगी। तो आपको क्या ध्यान रखना है कि 21 जून की स्थिति में, 21 जून की स्थिति में कहा उत्तरी गोलार्ध में ग्रीष्म ऋतु होती है, ठीक है। और जो 21 जून है, एग्जैक्ट डेट ध्यान रखिएगा, 21 जून है, उस दिन सबसे बड़ा, सबसे बड़ा दिन होता है, सबसे बड़ा दिन होता है और रात क्या होगी, छोटी होगी, ठीक है। यहां पर सबसे बड़ा दिन होगा, रात क्या होगी, छोटी होगी, ये आपको ध्यान रखना है। और ध्यान रखिएगा 21 जून की स्थिति के फलस्वरूप हम बात कर रहे हैं नॉर्थ पोल की, जब सूर्य कहाँ की, जहां पर उत्तरी गोलार्ध किसकी ओर झुका हुआ है, सूर्य की ओर झुका हुआ है। उत्तरी गोलार्ध, ये देखिए पूरा हिस्सा किसकी ओर झुका हुआ है, सूर्य की ओर झुका हुआ है। तो सूर्य की सीधी किरणें कहाँ पड़ रही हैं, कर्क रेखा पर पड़ रही हैं, सीधी किरणें पड़ रही हैं कर्क रेखा पर। आप देख रहे हैं कर्क रेखा पर सूर्य की सीधी किरणें पड़ रही हैं, इस वजह से यहाँ ऊष्मा अधिक है। ऊष्मा अधिक होने की वजह से पूरे क्षेत्र में ताप अधिक है और ताप अधिक होने की वजह से यहाँ पर उत्तरी गोलार्ध वाले क्षेत्र में क्या होगी, गर्मी होगी। और गर्मी होने की वजह से ही 21 जून को यहाँ सबसे बड़ा दिन होगा। उत्तरी रेखा के बाद वाले जो भागों में यहाँ पर क्या होगा, सबसे बड़ा। एक और इंपॉर्टेंट बात आपको क्या ध्यान रखना है, 21 जून को सूर्य सीधे किस पर लंबवत पड़ता है, कर्क रेखा पर, इसलिए यहाँ पर सबसे बड़ा दिन होगा और रात छोटी होगी। और उत्तरी जो लाइन है, उत्तरी ध्रुववृत्त वाली जो लाइन है, यहाँ पर ध्यान रखें छह महीने का, छह महीने का दिन होगा, लगभग छह महीने का दिन होगा, ठीक है, लगभग छह महीने का दिन होगा, यह आपको ध्यान रखना होगा। और सबसे लंबा दिन होगा 21 जून को और सबसे छोटी रात होगी कहां पर, 21 जून को, ठीक है। ये स्थिति कौन सी स्थिति है, इसे कहते हैं उत्तरी अयनांत। उत्तरी अयनांत, जब उत्तरी गोलार्ध सूर्य की ओर झुका हो उसे हम उत्तरी अयनांत कहते हैं, ठीक है। और ध्यान क्या रखना है, उत्तरी अयनांत के साथ साथ इसे और किस नाम से जाना जाता है, तो इसे हम ग्रीष्म अयनांत कहते हैं, ठीक है, ध्यान रखें। अब बढ़ते हैं हम आगे की तरफ, और कैसे ध्यान रखना है आपको कि जैसे ही आप आगे की ओर बढ़ेंगे, इसी क्रम में आगे की ओर जैसे ही आप बढ़ेंगे, ठीक है, आप आगे बढ़ेंगे, कौन सी सिचुएशन आएगी, 23 सितंबर वाली सिचुएशन। अब 23 सितंबर वाली सिचुएशन में क्या बन रहा है, आपने देखा कि नॉर्थ पोल यहाँ है, साउथ पोल यहाँ है, इस क्रम में जो विषुवत रेखा है वो कुछ इस तरीके से होगी, ठीक।
अब देखिए कि डायरेक्ट सीधी किरणें सूर्य की कहाँ पड़ रही हैं? विषुवत रेखा में पड़ रही हैं। चूंकि सूर्य की किरणें विषुवत रेखा में पड़ रही हैं, इस वजह से ही क्यों पड़ रही हैं विषुवत रेखा में? क्योंकि पृथ्वी कुछ इस तरीके से है, सीधी है। यहाँ पर, यहाँ पर सूर्य की किरणें सीधी कहाँ पड़ रही हैं? विषुवत रेखा में। विषुवत रेखा में सूर्य की किरणें सीधी पड़ने की वजह से इसे विषुव कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? विषुव कहते हैं, विषुव की स्थिति कहते हैं। ठीक है, ध्यान क्या रखना है, इसे विषुव की स्थिति कहते हैं। तो ध्यान यह रखना है, जब भी हम विषुव की स्थिति की बात करेंगे तो चाहे देखिए अभी इस स्थिति में यानी तेईस सितंबर की स्थिति में नॉर्थ पोल क्या है? ऊपर की ओर है। साउथ पोल कहाँ है? नीचे की ओर है। जो नॉर्थ पोल वाला हिस्सा होगा, क्या ध्यान रखना है, जो नॉर्थ पोल वाला हिस्सा होगा किस स्थिति में? विषुव की स्थिति में। हम कहाँ पढ़ रहे हैं? विषुव की स्थिति। सीधे आप आएंगे नीचे की ओर देखेंगे, आप देखेंगे कि विषुव की स्थिति में जब तेईस सितंबर होगा तो जो नॉर्थ पोल वाला हिस्सा होगा यहां, यहां पर शरद ऋतु होगी, और जो साउथ पोल वाला हिस्सा होगा यहां बसंत ऋतु होगी। और यदि पूछा जाए, यदि पूछा जाता है कि तेईस सितंबर में जो विषुव की स्थिति है इसे किस विषुव के नाम से जानते हैं, तो ध्यान रखिएगा कि इसे शरद विषुव के नाम से जानते हैं। यानी नॉर्थ पोल पर जो ऋतु है उसी के हिसाब से, उसी नाम से इसे जानते हैं, इसे शरद ऋतु के नाम से जानते हैं। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। पहुंचती है पृथ्वी कहाँ पर? दिसंबर के आसपास। ठीक है, दिसंबर वाली स्थिति में पहुंचेगी। अब दिसंबर वाली स्थिति में पृथ्वी की स्थिति के हिसाब से आप देखिए कि जो सूर्य की किरणें हैं वे कहाँ पड़ रही हैं? दक्षिणी गोलार्ध वाले हिस्से में पड़ रही हैं, यहाँ हिस्से, इस हिस्से में पड़ रही हैं। ठीक, तो यहाँ पर जो किरण, किरण माफ, माफ कीजिएगा, यहाँ पर जो रेखा सूर्य के सबसे सीधे पड़ेगी, या आप कहिए कि जो साउथ पोल वाला हिस्सा है, दक्षिणी गोलार्ध वाला हिस्सा है, दक्षिणी गोलार्ध वाला हिस्सा कहाँ झुका हुआ है? सूर्य की ओर झुका हुआ है। सूर्य की ओर यह हिस्सा होने की वजह से सूर्य की किरणें सीधी यहाँ पड़ती हैं, कहाँ? मकर रेखा में। सूर्य की किरणें सीधी मकर रेखा में पड़ने की वजह से क्या ध्यान रखें, मकर रेखा में सीधे पड़ने की वजह से इस वाले हिस्से में क्या होगी? गर्मी होगी, यहाँ ग्रीष्म ऋतु होगी, यहाँ ग्रीष्म ऋतु होगी। ठीक है, और जो नॉर्थ पोल वाला हिस्सा है, इस वाले हिस्से में सूर्य की किरणें कम पड़ेंगी ना के बराबर, तो क्या कहते हैं यहाँ शीत ऋतु होगी। इस वाले हिस्से में, नॉर्थ पोल वाले हिस्से में क्या होगी? शीत ऋतु होगी। इसे कौन सा अयनांत कहेंगे बताइए? क्यों? क्योंकि हमने पढ़ा कि जब यह हिस्सा नॉर्थ पोल वाला हिस्सा सूर्य की ओर झुका हुआ है तो इसे हम उत्तरी अयनांत कह रहे हैं, है ना। तो जब साउथ पोल वाला हिस्सा सूर्य की ओर झुका हुआ है तो इसे हम दक्षिणी अयनांत कहते हैं, दक्षिणी अयनांत।
ठीक है, और नॉर्थ वाले हिस्से में या उत्तरी गोलार्ध के आसपास जो ऋतु है वह अयनांत, या इसे शीत अयनांत भी कहेंगे। ठीक है, क्या कहेंगे? शीत अयनांत भी कहेंगे। तो जब हम 22 दिसंबर वाले स्थान की बात करेंगे कि 22 दिसंबर में क्या होगा, तो 22 दिसंबर में साउथ पोल या कहें दक्षिणी गोलार्ध सन की ओर झुका हुआ है, सूर्य की ओर झुका हुआ है, जिस वजह से मकर रेखा पर सीधी किरणें पड़ रही हैं। तो यहाँ पर जो साउथ पोल वाला हिस्सा है, 22 दिसंबर को साउथ पोल वाले हिस्से में, दक्षिणी गोलार्ध वाले भाग में, ध्यान रखिएगा क्या होगी, दक्षिणी गोलार्ध वाले हिस्से में दिन बड़ा होगा। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। कब? 22 दिसंबर के दिन। 22 दिसंबर को साउथ पोल पर सबसे लंबा दिन होगा और छोटी रातें होंगी। तो ये ध्यान रखिएगा कि जहां सूर्य की किरणें सीधी पड़ रही हैं कर्क रेखा में, 21 जून को सबसे बड़ा दिन होगा। ठीक है, दक्षिणी गोलार्ध में जब दक्षिणी गोलार्ध जब सूर्य की ओर झुका हुआ है, यहाँ पर मकर रेखा में सीधी किरण पड़ रही है सूर्य की, ठीक है, तो 22 दिसंबर के दिन यहाँ सबसे बड़ा दिन होगा। ठीक है, तारीख याद रखिएगा 22 दिसंबर। किस समय की बात कर रहे हैं? दिसंबर के समय पृथ्वी का जो साउथ पोल है वह सूर्य की ओर है। ठीक, ये हमने पढ़ा किसके बारे में? दिसंबर वाले स्थिति में। ठीक है, इसके ठीक ऑपोजिट, जहां 22 दिसंबर को सबसे बड़ा दिन है, शीत ऋतु में उत्तरी गोलार्ध में 22 दिसंबर को छोटा होगा। ठीक है, छोटा दिन होगा। हम आगे की ओर बढ़ते हैं और पहुंचते हैं फिर से विषुव की स्थिति में। विषुव यानी हमने अभी पढ़ा था इक्विनॉक्स की स्थिति, यानी वह स्थिति जहां पर सूर्य की किरणें विषुवत वृत्त पर सीधी पड़ती हैं, जहां पर सूर्य की किरणें विषुवत वृत्त पर, यानी यहाँ पर शून्य डिग्री अक्षांश, मकर रेखा, कर्क रेखा, सूर्य की किरणें विषुवत वृत्त पर क्या पड़ रही हैं? सीधी पड़ रही हैं, जिस वजह से विषुव की स्थिति में, चाहे वह 23 मार्च को हो, माफ कीजिएगा, चाहे वह 21 मार्च को हो या 23 सितंबर को, विषुव की स्थिति में दिन व रात बराबर होते हैं। विषुव की स्थिति में दिन व रात बराबर होते हैं, ध्यान रखिएगा। ठीक है, और जो हमने देखा था 23 सितंबर में नॉर्थ पोल ऊपर की ओर है, यहाँ शरद ऋतु है और साउथ पोल में बसंत ऋतु है। ऊपर वाले विषुव में यानी इक्कीस मार्च को ठीक ऑपोजिट हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। विषुवत वृत्त में विषुवत रेखा में सीधी किरणें पड़ने पड़ने की वजह से दिन और रात बराबर होते हैं। कहाँ पर? पोल पर, ध्यान रखिएगा, दिन बराबर होते हैं। और एक और इंपॉर्टेंट बात आपको यह ध्यान रखना है इस पूरी स्थिति में, पृथ्वी पर दिन और रात बराबर होते हैं, माफ कीजिएगा पोल पर नहीं, आपको क्या ध्यान रखना है, पृथ्वी पर। ठीक है, तो पृथ्वी पर विषुव की स्थिति में दिन और रात बराबर होते हैं। जो साउथ पोल वाला हिस्सा है, सूर्य की किरणें देखिए विषुवत वृत्त पर सीधी पड़ेगी, यहाँ पर अब क्या पड़ेगा? शरद ऋतु।
शरद ऋतु। और जो नॉर्थ पोल वाला हिस्सा है यहाँ बसंत। अब ध्यान ये रखना है कि इमेज के हिसाब से आप डिस्टर्ब नहीं होंगे। जो सन है वही इस तरीके से है और पृथ्वी यहाँ है, तो सीधी किरणें पड़ रही हैं कहाँ? विषुवत रेखा पर, विषुवत रेखा पर। ये मत समझिएगा यहाँ कि ऐसे पृथ्वी रखी हुई है और किरण नीचे से पड़ रही हैं, नहीं, सूर्य सामने है, पृथ्वी ऐसे है और सूर्य की किरणें विषुवत रेखा पर सीधी पड़ रही हैं इस तरीके से। और ठीक यहाँ तेईस सितंबर वाली स्थिति में भी ऐसे ही होगा। तो ये आपको इमेज के थ्रू सारी चीजें याद हो जाएंगी, आप इन्हें ठीक से याद रख लीजिएगा, ठीक है। तो ये पूरी स्थिति थी क्या, ऋतुओं के आधार पर कि कैसे ऋतुएं बनती हैं, कैसे शरद ऋतु आती है, कैसे बसंत ऋतु आती है, कैसे देखिए ग्रीष्म ऋतु आएगी। हम नॉर्थ पोल वाले हिस्से में अधिकांशतः ध्यान रखें, नॉर्थ पोल में कहाँ पर कैसे कब ग्रीष्म ऋतु होगी, कब शीत ऋतु होगी, ये सारी चीजें तय होती हैं किस पर, पृथ्वी की परिक्रमण गति के आधार पर। तो ये थी हमारी पृथ्वी की परिक्रमण गति, कैसे ऋतुओं में परिवर्तन होता है यह। मिलते हैं हमारी अगली क्लास में कुछ खास और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के साथ जो आपकी परीक्षा की तैयारी के लिहाज से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, ठीक है। तब तक आप सभी पढ़ते रहें, रिवीजन करते रहें। शुक्रिया।